नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि 2021 2021 में कौन से देश की मिलिट्री किस नंबर पे है और स्पेशली हम यहाँ बात करेंगे top 10 militaries in the world की। और यहाँ पे ये रैंकिंग दो कैटेगरीज पे बेसिकली की जाएगी, क्योंकि एक कैटेगरी पे ये जो रैंकिंग है ये कहीं ना कहीं जेन्युइन नहीं बैठती है। पहली कैटेगरी होगी डिफेंस बजट वाइज कौन सी कंट्री टॉप 10 में है। दूसरी कैटेगरी होगी जिसमें कि हम आपको मिलिट्री पर्सोनल किसके पास ज़्यादा एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है उसके हिसाब से ये रैंकिंग की जाएगी। साथ ही साथ टॉप टेन के अलावा भी कुछ ऐसी कंट्रीज़ जिसके बारे में आपके दिमाग में आता होगा कि काश इसका भी इन्होंने बताया होता, तो मैं उसके बारे में भी आपको ज़रूर बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है उस हिसाब से कौन से कंट्री की रैंकिंग कितनी बैठती है और किस कंट्री के पास कितने एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल यानी कि मिलिट्री के लोग हैं। तो इस रैंक में सबसे ऊपर आता है चाइना। चाइना के पास इक्कीस लाख पिचासी हजार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है और चाइना के क्योंकि क्षेत्रफल बहुत बड़ा देश है उनका, तो उन्हें इसकी ज़रूरत भी है। सेकेंड रैंक पे आता है इंडिया, जिसके पास चौदह लाख पैंतालीस हजार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है और इंडिया को भी क्षेत्रफल की दृष्टि के हिसाब से और समुद्री सीमा के हिसाब से इतने मिलिट्री मैन पावर की ज़रूरत रहती है। थर्ड रैंक पे आता है अमेरिका और अमेरिका में एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है चौदह लाख, जो कि अमेरिका के हिसाब से काफ़ी हद तक सही कहे जा सकते हैं, क्योंकि अमेरिका अपने देश के साथ साथ दुनिया में और भी बहुत जगह टहलते रहता है, तो अमेरिका जैसे देश को इतने एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल चाहिए ही होते हैं। और फोर्थ रैंक पे यहाँ पे आता है नॉर्थ कोरिया, जिसकी एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल की साइज है तेरह लाख। और फिफ्थ रैंक पे आता है रशिया, यानी कि भारत का एक अच्छा दोस्त, और रशिया में एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है दस लाख चौदह हजार, जो कि रशिया के हिसाब से काफ़ी हद तक आप सही कह सकते हैं, क्योंकि रशिया का भी क्षेत्रफल काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। इसके बाद आता है छठवें रैंक पे पाकिस्तान, और पाकिस्तान में है छः लाख चौवन हज़ार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल। हालांकि इन्हें इतने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन पाकिस्तान अपनी औकात से ज़्यादा रखा हुआ है मिलिट्री पर्सोनल्स को, मतलब उनके देश का जो साइज़ है उस हिसाब से। ये हाथी के वो वाले दांत है पाकिस्तान के हिसाब से, जो कि दिखाने के लिए कुछ और है और खाने के लिए क्या है ये मैं आपको अभी आगे वाली रैंकिंग में समझाऊंगा। सातवें रैंक पे आता है साउथ कोरिया, जिसके पास छः लाख एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है। ईरान आता है इसमें एट्थ रैंक पे, जिसके पास पाँच लाख पच्चीस हज़ार एक्टिव मिलिट्री है। फिर आता है आपका नाइन्थ रैंक पे अनएक्सपेक्टेड वियतनाम, और वियतनाम में चार लाख बयासी हज़ार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल हैं। इसके बाद टेंथ रैंक पे आता है सऊदी अरेबिया, जहां पे चार लाख चालीस हज़ार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है। तो ये जो रैंकिंग आपने देखी वन से लेके टेन तक की, ये स्ट्रेंथ के हिसाब से थी। इसके अलावा स्ट्रेंथ के हिसाब से मैं चार और कंट्रीज़ के आपको नाम बताना चाहूँगा, जिसमें फिफ्टींथ नंबर पे है तुर्की, जहां पे तीन लाख पचपन हज़ार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है।
ट्वेंटी फर्स्ट इक्कीसवें रैंक पे है फ्रांस, जहां पे दो लाख सत्तर हजार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल है। फिर है ट्वेंटी थर्ड रैंक पे जापान, ढाई लाख मिलिट्री पर्सोनल के साथ, और ट्वेंटी नाइन्थ रैंक पे है यूके, जहां पे एक लाख पंचानवे हजार एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल मौजूद है। उम्मीद करता हूं ये आपको लिस्ट समझ में आ गई होगी। अब आते हैं डिफेंस बजट वाइज कौन सी कंट्री किस रैंकिंग पे है, क्योंकि ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो यहाँ पे रैंकिंग में टेंथ रैंक पे मैं दो कंट्रीज़ को रखना चाहूँगा। वैसे रशिया यहाँ पे इलेवेंथ रैंक पे आ जाता है, लेकिन अगर बजट के हिसाब से आप देखते हैं तो टेंथ रैंक और इलेवेंथ रैंक में कोई खासा डिफरेंस नहीं है। रुपीज़ में ये अमाउंट कितना होता है ये मैं स्क्रीन पे लिख दूंगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो रशिया आता है इलेवेंथ नंबर 42.129 बिलियन डॉलर। फिर आता है ऑस्ट्रेलिया टेंथ रैंक पे, जिसका बजट है 42.70 बिलियन यूएस डॉलर। ये सारे बजट यूएस डॉलर में मैं आपको बता रहा हूँ, स्क्रीन पे आपको इंडियन रुपीस में दिख रहा होगा। फिर आता है नाइन्थ रैंक पे फ्रांस, जहां पे 47.70 बिलियन यूएस डॉलर का बजट है। फिर आता है एट्थ रैंक पे साउथ कोरिया, जहां पे 48 बिलियन यूएस डॉलर का बजट यूज किया जाता है। 2021 के हिसाब से ये रैंकिंग मैं आपको बता रहा हूं बजट की। इसके अलावा सेवेंथ नंबर पे आता है Saudi Arabia with 48.50 billion US dollar का बजट। सऊदी अरेबिया इस समय दुनिया में number one importer of defence goods and products का बना हुआ है। सऊदी अरेबिया में इस समय सबसे ज़्यादा बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स को खरीदा जा रहा है और इसीलिए ये नंबर वन पे इंपोर्टर है। और इंपोर्टर खैर होने का एक और बड़ा रीज़न ये है क्योंकि सऊदी अरेबिया वो देश है जो कि डिफेंस के मामले में चीज़ें तो बहुत खरीद रहा है, लेकिन उनके यहाँ खुद की बनाई हुई चीज़ें नहीं हैं, इसलिए सऊदी अरेबिया नंबर वन इंपोर्टर बन जाता है। बहुत पहले ये नंबर वन का टैग जो था ये इंडिया के पास था, लेकिन फिलहाल नहीं है, वो हम इंडिया की रैंकिंग पे बात करेंगे। सिक्स्थ रैंक पे यहाँ पे आता है जापान, जिसका बजट है 51.70 बिलियन यूएस डॉलर का। फिफ्थ रैंक पे आता है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम, और इनका बजट है 56.042 बिलियन यूएस डॉलर का। फिर फोर्थ रैंक पे आता है जर्मनी, जिनका बजट है 57.43 बिलियन यूएस डॉलर का। और फिर थर्ड रैंक पे आता है अपना प्यारा भारत, जहां पे 2021 का जो मिलिट्री बजट है या डिफेंस बजट है ये रखा गया है 73.65 बिलियन यूएस डॉलर का, जो कि पिछले साल से थोड़ा ही बढ़ा है। लेकिन डिफेंस प्रोक्योरमेंट यानी कि डिफेंस में जो खरीदारी होती है उसके लिए 18% का अमाउंट बढ़ाया गया है, लेकिन टोटल डिफेंस बजट जो है वो 1% के ही अराउंड 2020 से बढ़ा है। पर फिर भी हमें खुशी होनी चाहिए कि जो डिफेंस की खरीदारी है उसके बजट में 19% की बढ़ोतरी इस साल की गई है। खैर आते हैं सेकेंड रैंक पे। सेकेंड रैंक पे आता है चाइना, और चाइना का जो बजट है वो इंडिया से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और चाइना का इस साल का बजट है 178 बिलियन यूएस डॉलर का। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि 200 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का बजट था चाइना का इससे पहले, लेकिन कोरोना महामारी की वजह से चाइना ने इसे कम किया है और उसके बाद 178 बिलियन यूएस डॉलर, जो कि अभी भी काफ़ी ज़्यादा है अगर आप बाकी देशों से कंपेयर करते हैं, तो इनका बजट अभी करंट का ये है। और फिर आता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिनका बजट बहुत बहुत ज़्यादा रहता है हर बार की तरह, इस बार भी है 740, 740 बिलियन यूएस डॉलर। मतलब अगर आप सारी नाइन कंट्रीज़ को अगर आप मिला देते हो फिर भी वो अमेरिका के बजट को छू नहीं पाएंगे, इतना ज़्यादा अमेरिका का अकेले का डिफेंस बजट होता है। तो ये जो बेसिक रैंकिंग आपने देखी ये डिफेंस बजट के हिसाब से देखी। अब मैं आपको डिफेंस बजट के हिसाब से कुछ और कंट्रीज़ जो आप ज़रूर जानना चाहेंगे उनका बताता हूँ। 16 नंबर पे आती है तुर्की, जिनका डिफेंस बजट है 17.30 बिलियन यूएस डॉलर का। 17 नंबर पे आता है इसराइल, जिनका डिफेंस बजट है 16.60 बिलियन यूएस डॉलर का। फिर आता है पाकिस्तान, जिसका बजट है 12.275 बिलियन यूएस डॉलर का। तो पाकिस्तान अगर आप बजट के हिसाब से देखते हैं तो 24वें रैंक पे है, लेकिन मिलिट्री पर्सोनल के हिसाब से आप देखते हैं तो सिक्स्थ रैंक पे है। तो आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री है उनकी ट्रेनिंग की क्वालिटी क्या होगी, वो किस तरह के इक्विपमेंट्स को यूज़ करते होंगे। तो यहाँ पे ये बहुत मायने रखता है। अगर आपके पास लोग बहुत ज़्यादा हैं, जैसे पाकिस्तान सिक्स्थ रैंक पे है, लेकिन बजट के मामले में आप देख रहे हैं कि 24 रैंक पे है, तो यहाँ पे बहुत मिलिट्री पर्सोनल के सिर्फ होने से फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि मॉडर्न वॉरफेयर की जो टेक्नोलॉजी है उसमें आपको लेटेस्ट इक्विपमेंट्स चाहिए, उनकी ट्रेनिंग समय समय पे होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें अपग्रेड होती रहनी चाहिए, तब वो ज़्यादा लोग भी आपके काम आएंगे। नहीं तो आप लोग कितने भी रख लीजिए, अगर आप अपनी स्पेंडिंग नहीं बढ़ा रहे हैं, पैसा नहीं खर्च कर रहे हैं, तो फिर उन लोगों के भी होने का कोई मतलब नहीं होगा। और बात की जाए कि पाकिस्तान आने वाले समय में भारत के बराबर बजट कब रखेगा, क्योंकि भारत तो चाइना के बराबर पहुंच जाएगा, हो सकता है उसके लिए 10-15 साल का समय लगे, लेकिन पहुंच जाएगा। लेकिन बात करें अगर पाकिस्तान भारत के बराबर कब पहुंचेगा, तो मुझे लगता है शायद वो कभी नहीं होगा नियर फ्यूचर, शायद जब तक हम आप जिंदा हैं, उसके बाद कभी होता है तो मैं गारंटी नहीं ले सकता, पर फिलहाल का यही है। और एक देश जो कि डिफेंस के मामले में अपने आप को बहुत बड़ा दिखाने की कोशिश करता है हमेशा, नॉर्थ कोरिया, उसका डिफेंस बजट भी आपको जानना चाहिए। इनका डिफेंस बजट मात्र 3.5 बिलियन यूएस डॉलर का है और ये अक्सर चैलेंज करते हैं अमेरिका को। और मैं बताऊं कि इनका जो बजट है उस हिसाब से देखा जाए तो इनको पाकिस्तान से भी ये नहीं लड़ पाएंगे नॉर्थ कोरिया वाले, और ये लड़ने की कोशिश करते हैं अमेरिका से। खैर ये तो हो गई टोटल ओवरऑल रैंकिंग। इसके अलावा अगर ऐसे देश आप देखना चाहते हैं जो कि मेरे हिसाब से जो दोनों ही लिस्ट में टॉप 10 के अंदर हों, वैसे देश सच में बहुत ताकतवर हो सकते हैं। तो ऐसी कंट्रीज़ जिन्होंने दोनों ही लिस्ट में टॉप 10 मेंटेन किया था, यानी बजट में भी और एक्टिव मिलिट्री पर्सोनल की स्ट्रेंथ में भी, तो वो देश हैं अमेरिका, China, India, Saudi Arabia, South Korea और रशिया। तो अगर आप इन छह कंट्रीज में से देखते हैं तो अगर आप सऊदी अरेबिया को बाहर निकाल दीजिए, क्यों निकालिए ये भी बताऊंगा, तो अगर आप सऊदी अरेबिया को बाहर निकाल दीजिए तो बाकी US, China, India, South Korea, Russia, ये पांचों ही कंट्री अपने आप में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ वर्दी हैं, क्योंकि इनका बजट भी अच्छा है, साथ ही साथ इनके पास एक्टिव मिलिट्री मैन पावर भी बहुत अच्छी है। मुझे पता है आपके दिमाग में हो सकता है फ्रांस इसराइल का नाम आ रहा हो, लेकिन ओवरऑल अगर आप सबको देखते हैं, ट्राई सर्विस को देखते हैं, नेवी, एयरफोर्स और आर्मी, तो फिर आपको ये पांचों कंट्रीज ज़्यादा ताकतवर दिखाई देंगी। सऊदी अरेबिया को क्यों मैंने नाम नहीं लिया यहाँ पे, जबकि ये दोनों लिस्ट में टॉप टेन में है, क्योंकि सऊदी अरेबिया अभी एक कह सकते हैं आप डिफेंस के फील्ड में एक नौसिखिया कंट्री है, क्योंकि ये अभी लेटेस्ट इन्होंने शुरुआत किया है अपनी डिफेंस पे काम करना। चीज़ें ये अभी भी बाहर से खरीदते हैं, इनको जो ट्रेनिंग मिलती है वो पहले पाकिस्तान के जो ट्रूप्स होते थे वो बहुत हद तक देते थे, अब कुछ सालों से इन्हें इंडिया के भी ट्रूप्स जाके वहाँ ट्रेनिंग देते हैं। तो सऊदी अरेबिया की जो मिलिट्री है इसे अभी एक अच्छे डिफेंस के फील्ड में अच्छा नाम कमाने में 10-15 साल का समय लगेगा। अभी ये बजट बढ़ाते रहेंगे अपना, इसी तरीके से अपने डिफेंस स्टाफ को ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे, फिर 10-15 साल में ये एक रिस्पेक्टेबल पोजीशन पे आ जाएंगे। क्योंकि अगर आप एक साल में भी अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ा के और बजट को भी बढ़ा दें तो भी आप रैंकिंग में तो आ जाते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी इंडिया या फिर यूएस या चाइना या रशिया जैसी कंट्री से लड़ लें, तो ऐसा नहीं होने वाला है। इसलिए मैंने सऊदी अरेबिया को बाहर किया था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके से हम फ्यूचर में एयरफोर्स की रैंकिंग दुनिया में top ten air force, navy top ten navy, top ten military, इन सब के ऊपर वीडियो बनाएंगे वन बाय वन। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। अगर आप उन वीडियोस को मिस नहीं करना चाहते हैं तो बेल आइकन भी प्रेस ज़रूर करिएगा। फिलहाल के लिए मैं मनीष मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।